नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। Kolkata के आरजीकर अस्पताल और कॉलेज मामले की Supreme Court में सुनवाई हुई। इस बीच सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने बड़ा दावा किया है। कपिल सिब्बल ने सीजेआई के सामने चिंता जताई है। साथ ही सीजेआई चंद्रचूड़ ने पश्चिम बंगाल सरकार और mamata banerjee को जमकर फटकार भी लगाई है। क्या कुछ है पूरा मामला, कैसे एक बार फिर mamata banerjee की बढ़ गई है मुश्किलें, सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे आज की स्पेशल स्टोरी में। चलिए शुरू करते हैं।
सीजेआई चंद्रचूड़ ने ममता सरकार को हड़काया। सीजेआई चंद्रचूड़ का वकील पर फूटा गुस्सा। सीजेआई के सामने कपिल सिब्बल ने जताई चिंता।
कपिल सिब्बल का दावा है कि उनकी महिला सहकर्मियों को रेप और एसिड अटैक जैसी धमकियां मिल रही हैं। मामले की सुनवाई भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़, जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच कर रही है। कोर्ट ने भरोसा जताया है कि अगर किसी को भी खतरा हुआ तो कार्रवाई की जाएगी। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के अनुसार सिब्बल ने कहा,
मेरे चैम्बर में मौजूद महिलाओं को धमकियां मिल रही हैं और मेरे बारे में कुछ पोस्ट है कि मैं हंसता हूं। मैं कब हंसा? ऐसा कहा जा रहा है कि उन पर एसिड फेंक दिया जाएगा और रेप के लिए भी धमकी मिल रही है। जमीन पर मौजूद लोग ऐसा कह रहे हैं। रिपोर्ट के अनुसार सिब्बल का दावा है कि पश्चिम बंगाल सरकार की तरफ से पेश होने के चलते ये धमकियां मिल रही हैं।
इस पर बेंच ने कहा, अगर किसी भी महिला या पुरुष को ऐसा जोखिम होता है तो हम हस्तक्षेप करेंगे। सिब्बल ने कहा कि 50 सालों में वकीलों का कमाया गया सम्मान रातों रात खत्म किया जा रहा है। खास बात है कि सिब्बल ने मामले की सुनवाई की लाइव स्ट्रीमिंग बंद कराने की मांग भी की थी, जबकि कोर्ट ने उनकी बात को अस्वीकार कर दिया है। सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा, हम सीधा प्रसारण नहीं रोकेंगे क्योंकि ये जनहित में है। सिब्बल का कहना था, जो भी हो रहा है उसे लेकर मुझे काफी चिंताएं हैं। जब मामले का ऐसा सीधा प्रसारण किया जाता है तो उसका भावनात्मक असर होता है। हम यहाँ आरोपी के लिए नहीं हैं, हम राज्य की ओर से पेश हुए हैं और जैसे ही अदालत कोई टिप्पणी करती है तो हमारी प्रतिष्ठा रातों रात खत्म हो जाती है। ये 50 सालों में कमाई प्रतिष्ठा है। स्वप्निल त्रिपाठी के मामले में कहा गया था कि ऐसे मामलों का सीधा प्रसारण नहीं होना चाहिए। Supreme Court ने आरजीकर कॉलेज और अस्पताल केस में स्वतः संज्ञान लिया है। 9 अगस्त को 31 साल की ट्रेनी डॉक्टर की लाश मिली थी, जिसकी रेप के बाद बेरहमी से हत्या कर दी गई थी। इस घटना के बाद से ही पश्चिम बंगाल समेत देश के कई राज्यों में डॉक्टरों का विरोध प्रदर्शन जारी है। और अब इसी मामले में
सीजेआई चंद्रचूड़ ने mamata banerjee को जमकर फटकार लगाई।
चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने पश्चिम बंगाल में mamata banerjee के नए नियमों को लेकर जमकर फटकार लगाई है। इन नए नियमों में कहा गया था कि राज्य द्वारा संचालित अस्पताल महिला डॉक्टरों को रात की शिफ्ट में काम देने से बचेंगे। चीफ जस्टिस ने इस बात पर जोर दिया है कि महिलाओं को सुरक्षा देना सरकार का कर्तव्य है और वो इससे भाग नहीं सकते हैं। इससे पहले Kolkata के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में 31 साल की डॉक्टर के बलात्कार और हत्या के बाद यह अधिसूचना जारी की गई थी। इन नियमों में जल्द से जल्द बदलाव करने के लिए बंगाल सरकार को निर्देश देते हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं कि महिलाएं रात में काम नहीं कर सकती? महिला डॉक्टरों पर सीमाएं क्यों लगाई जा रही हैं? उन्हें कोई छूट नहीं चाहिए। महिलाएं किसी भी पाली में काम करने के लिए तैयार हैं।
Supreme Court ने अस्पतालों में डॉक्टरों की सुरक्षा को लेकर सवाल उठाए।
Supreme Court ने अस्पतालों में डॉक्टरों और अन्य लोगों की सुरक्षा के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर प्राइवेट एजेंसियों के सुरक्षा कर्मियों की नियुक्त पर भी सवाल उठाए हैं। कोर्ट ने कहा कि कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे लोगों को सात दिन की ट्रेनिंग दी जाती है और वे पूरे अस्पताल में घूमते हैं। इनके जरिए सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जा सकती है? कोर्ट ने कहा कि रेप murder मामले का मुख्य आरोपी भी एक सिविक वॉलंटियर ही है। बंगाल में 28 सरकारी अस्पताल हैं, वहां 18 से 23 साल की युवा डॉक्टर काम कर रही हैं। राज्य में 45 मेडिकल कॉलेजों में लड़कियां 12वीं कक्षा के बाद आती हैं, वे बहुत छोटी हैं, उनमें इंटर्न भी हैं। ऐसे में कॉन्ट्रैक्ट पर सुरक्षा कर्मियों की तैनाती पूरी तरह से असुरक्षित है। सीजेआई ने कहा कि राज्य सरकार को सरकारी अस्पतालों और मेडिकल कॉलेजों में पुलिस बल तैनात करना चाहिए। आरजीकर मेडिकल कॉलेज में भी प्रोग्रेस काफी स्लो है। वहां 415 अतिरिक्त सीसीटीवी कैमरे लगाने की मंजूरी मिली है, लेकिन अब तक सिर्फ 36 लगे हैं।
Supreme Court में इन चार मुद्दों पर भी हुई चर्चा।
वकील इंदिरा जयसिंह ने जूनियर डॉक्टरों का पक्ष रखते हुए कहा कि डॉक्टर्स हड़ताल खत्म करना चाहते हैं। बंगाल सरकार ने डॉक्टरों के काम पर लौटने की तारीख पूछी। जयसिंह ने कहा कि जब तक डॉक्टर अपने एसोसिएशन की बैठक नहीं कर लेते तब तक कोई तारीख नहीं दी जा सकती। बंगाल सरकार ने Supreme Court को आश्वासन दिया कि प्रदर्शनकारी डॉक्टरों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। Supreme Court ने दूसरी चर्चा में सीबीआई पीड़ित के माता-पिता से मिले इनपुट की जांच करने के आदेश दिए हैं। कोर्ट ने कोर्ट की सुनवाई की लाइव स्ट्रीमिंग पर रोक लगाने की मांग से इनकार कर दिया है और इसी के साथ मुख्यमंत्री mamata banerjee को पद से हटाने की मांग वाली याचिका भी खारिज कर दी है।
चीफ जस्टिस ने कपिल सिब्बल को क्या-क्या सुनाया?
चीफ जस्टिस ने mamata banerjee सरकार के वकील कपिल सिब्बल से कहा कि सिब्बल जी, आपको इस पर गौर करना होगा। इसका जवाब ये है कि आपको सुरक्षा देनी होगी। पश्चिम बंगाल को ये नियम बदलने होंगे। आपका कर्तव्य सुरक्षा प्रदान करना है। आप ये नहीं कह सकते कि महिलाएं रात में काम नहीं कर सकती। पायलट, सेना सभी रात में काम करते हैं। कोर्ट ने कहा कि महिला डॉक्टरों के रात में काम ना करने की स्थिति उनके करियर को प्रभावित करेगी। इसके बाद कपिल सिब्बल ने जवाब दिया कि संबंधित नियम को हटा दिया जाएगा। इसी के साथ अब आपको बता दें कि
सीजेआई चंद्रचूड़ का वकील पर फूटा गुस्सा।
Supreme Court में सुनवाई के दौरान फिर से एक वकील को मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ के गुस्से का सामना करना पड़ा है। सीजेआई चंद्रचूड़ समेत तीन जजों की बेंच सभी पक्षों की दलीलें सुन रही थी, तभी एक वकील जोर जोर से बोलने लगे। इस पर सीजेआई ने उनसे कहा कि पहले आप बात सुनिए और अगर नहीं सुनेंगे तो आपको कोर्ट से बाहर कर देंगे। सीजेआई चंद्रचूड़ के साथ जस्टिस मनोज मिश्रा और जस्टिस जेबी पारदीवाला भी सुनवाई कर रहे थे। सुनवाई के दौरान जोर जोर से बोल रहे एक वकील को चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कड़ी फटकार लगाई। इस वकील ने याचिका दाखिल कर मुख्यमंत्री mamata banerjee के इस्तीफे की मांग की है। ये सब उस वक्त हुआ जब बेंच डॉक्टरों के काम पर वापस लौटने को लेकर प्रदर्शनकारी डॉक्टरों की वकील इंदिरा जयसिंह और बंगाल सरकार की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल की दलीलें सुन रहे थे। सीजेआई चंद्रचूड़ वकील के इस व्यवहार पर नाराज हो गए और उनसे कहा कि ये पॉलिटिकल फोरम नहीं है। सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा ये राजनीतिक मंच नहीं है, आप बार के सदस्य हैं, हमें कुछ कहने के लिए आपकी इजाजत की जरूरत नहीं है। आपको कुछ कहने के लिए कानूनी अनुशासन के नियमों का पालन करना होगा। हम यहाँ ये देखने के लिए नहीं है कि आप किसी राजनीतिक पदाधिकारी के बारे में क्या महसूस करते हैं, ये हमारी चिंता का विषय नहीं है। हम यहाँ विशेष रूप से डॉक्टरों की शिकायतों को सुन रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि कोर्ट मुख्यमंत्री को इस्तीफा देने को कहे तो ऐसा नहीं हो सकता, ये कोर्ट का काम नहीं है। वकील इस पर भी चुप नहीं हुआ और बहस करने लगा तो सीजेआई चंद्रचूड़ ने उन्हें चेतावनी दी कि उन्हें कोर्ट से बाहर कर दिया जाएगा। अब आपको इसके साथ ये बता देते हैं
नए नियमों में क्या है प्रावधान।
इससे पहले आरजीकर अस्पताल में बलात्कार और हत्या को लेकर देश भर में चल रहे विरोध के बीच मुख्यमंत्री mamata banerjee के प्रमुख सलाहकार अल्पन बंदोपाध्याय ने महिला डॉक्टरों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक नई पहल की घोषणा की थी। इसके मुताबिक सभी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों में महिलाओं के अनुकूल सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों में स्थानीय पुलिस द्वारा नियमित चेकिंग की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने इसके साथ कहा कि शिफ्ट इस तरह से व्यवस्थित की जाएगी कि रात की ड्यूटी के मामले में महिला डॉक्टरों को अकेले में काम ना करना पड़े। उन्होंने कहा कि निजी स्वास्थ्य सेवा केंद्रों को भी इन दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। अब आपको इसके साथ बता दें,
डॉक्टर्स की मांगों के आगे झुक गई mamata banerjee.
पश्चिम बंगाल के सीएम mamata banerjee को डॉक्टर्स की मांगों के आगे आखिरकार झुकना ही पड़ा है। Kolkata के ट्रेनी डॉक्टर की रेप और हत्या के बाद से डॉक्टर्स में काफी उबाल देखने को मिला है। अपनी मांगों को लेकर वो लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। सोमवार को सीएम mamata banerjee ने जूनियर डॉक्टर की पांच में से तीन मांगे मान ली हैं, जिसके बाद माना जा रहा है कि प्रदर्शनकारियों का गुस्सा थम सकता है। mamata banerjee ने प्रदर्शनकारियों की शर्तें मान ली और उसके बाद Kolkata के पुलिस कमिश्नर विनीत गोयल को हटा दिया। Kolkata नॉर्थ डिप्टी कमिश्नर समेत चार अफसरों को भी हटाया और स्वास्थ्य विभाग से जुड़े दो अफसरों को भी हटाया। तो इस तरह से बातचीत के बाद mamata banerjee प्रदर्शनकारियों की बात मान ली है, उनके साथ काफी उन्होंने बातचीत की। अब इस केस में आगे क्या होगा वो तो आगे वक्त बताएगा। हम आप तक सारे अपडेट पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital tv.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।